Hello everyone, welcome to MM Academy. मैं हूं शशांक लखेरा और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कौन-कौन से जो देश हैं भारत की मदद कर रहे हैं कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में। देखो, एक बहुत ही बड़ा आउटब्रेक हमको देखने को मिल रहा है। भारत में करीब तीन लाख से ज़्यादा केसेस पर डे हमको देखने को मिल रहे हैं। इन्हीं सब के बीच में जिस तरीके से जब यूरोप में आउटब्रेक हुआ था, जब यूरोप में कोविड नाइन्टीन के केसेस बहुत ज़्यादा थे, तब भारत ने हर देश की मदद करी है। भारत ने हर देश को वैक्सीन प्रोवाइड करी। जब वैक्सीन आ गई, अभी भी अगर आप देखोगे तो भारत ने हर देश को वैक्सीन प्रोवाइड करी। लेकिन जब भारत में सेकेंड वेव आया कोरोना वायरस का, तो एक बहुत ही बड़ा आउटब्रेक हमको देखने को मिला और लाखों केसेस जो है पर डे हमको देखने को मिल रहे हैं। कमी किसी चीज़ की नहीं है, लेकिन उसके बाद भी हमारे पास जो प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, जो चेन है, वो हमारे पास प्रॉपर नहीं है। इसी के लिए बहुत सारे देश जो है आगे आए हैं। सभी देशों ने अपने अपने स्तर पे सभी चीज़ें देने की बात करी है। जैसे हमारे पास ऑक्सीजन सिलेंडर्स नहीं है, हमारे पास ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी नहीं है, तो सब देशों ने यहाँ पे कंटेनर्स देने की बात करी है। बहुत सारे देश यहाँ पे कंटेनर्स दे रहे हैं। बहुत सारे देशों ने जो शिपमेंट है उसको रवाना भी कर दिया है। और सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप लिया है यूएसए ने, जो वैक्सीन है, वैक्सीन का जो रॉ मटेरियल होता है उसको यहाँ पे अप्रूव कर दिया है। अब भारत ज़्यादा से ज़्यादा जो है यहाँ पे वैक्सीन मैन्युफैक्चर कर पाएगा और अपने देशवासियों को जल्द से जल्द जो है वैक्सीन यहाँ पे मिल पाएगी। उसके पहले just go to Google Play Store, download MM Academy app. आपको क्या करना है, एमएम अकेडमी ऐप को डाउनलोड करना है। फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है। आप यहाँ दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे। फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। ये आर्टिकल अल जजीरा का है। Several countries promise rapid aid as Covid rages in India. तो भारत में जैसे कोविड के केस बढ़ रहे हैं, बहुत सारी कंट्रीज ने यहाँ पे प्रॉमिस किया है कि हम जल्द से जल्द जो है एड यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे। जल्द से जल्द जितनी सहायता हो सकेगी उतनी सहायता भारत को जो है प्रदान करी जाएगी। यूएसए की काफ़ी हालत ख़राब थी, तब भारत ने पैरासीटामोल जो दवाइयाँ हैं प्लस और भी जो इंजेक्शन है, रेमडेसिविर जो इंजेक्शन है, ये सब भारत ने प्रोवाइड करे थे। एक समय ऐसा भी हुआ करता था जब भारत की स्थिति इतनी ख़राब थी कि भारत हमेशा जो है भारत इंपोर्ट करता था, लेकिन आज भारत काफ़ी लोगों को जो है यहाँ पे वैक्सीन दे चुका है, काफ़ी देशों को जो है हमने एड्स प्रोवाइड करे हैं। लेकिन अब वही देश जो है इन रिटर्न हमको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं, जैसे ऑक्सीजन की कमी। ऑक्सीजन की कमी नहीं है, ऑक्सीजन की सिर्फ जो ट्रांसपोर्टेशन है उसकी कमी है। हमारे पास पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन है, लेकिन सिर्फ जो लोकेशन है उनकी दूर है। दिल्ली से अगर आप देखोगे तो काफ़ी दूर जो प्लांट है वो आपको देखने को मिलेंगे। इस वजह से प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हो पा रहा है ऑक्सीजन का। इसके अलावा केरल के पास सरप्लस मात्रा में ऑक्सीजन है, तो सभी स्टेट्स को जो है, जो उनके आसपास के स्टेट्स हैं, उनको प्रॉपर ऑक्सीजन जो है प्रोवाइड करी जा रही है। इनफैक्ट इस पेंडेमिक से निकलने के लिए इंडियन एयरफोर्स ने भी जो है अपना हाथ आगे बढ़ा दिया है और इंडियन एयरफोर्स के थ्रू जो टैंकर्स हैं उनको एयरलिफ्ट किया जा रहा है और एक स्टेट से दूसरे स्टेट पहुंचाया जा रहा है।
सभी देशों ने अपने अपने स्तर पे सभी चीज़ें देने की बात करी है। जैसे हमारे पास ऑक्सीजन सिलेंडर्स नहीं है, हमारे पास ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी नहीं है, तो सब देशों ने यहाँ पे कंटेनर्स देने की बात करी है। बहुत सारे देश यहाँ पे कंटेनर्स दे रहे हैं, बहुत सारे देशों ने जो शिपमेंट है उसको रवाना भी कर दिया है। और सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप लिया है यूएसए ने, जो वैक्सीन है, वैक्सीन का जो रॉ मटेरियल होता है उसको यहाँ पे अप्रूव कर दिया है। अब भारत ज़्यादा से ज़्यादा जो है यहाँ पे वैक्सीन मैन्युफैक्चर कर पाएगा और अपने देशवासियों को जल्द से जल्द जो है वैक्सीन यहाँ पे मिल पाएगी। तो काफ़ी कुछ जो है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, क्या स्टेप्स लिए हैं रशिया ने, क्या स्टेप्स लिए हैं यूएसए ने, क्या स्टेप्स लिए हैं यूएई ने, क्या स्टेप्स लिए हैं फ्रांस, जर्मनी, रशिया, चाइना, सभी देश जो है आगे आके मदद करना चाहते हैं। तो काफ़ी कुछ जो है आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। दुनिया के काफ़ी हिस्सों में हमको कोरोना वायरस की सेकेंड वेव देखने को मिल रही है और ये वेव कुछ ऐसी है कि इसने बहुत सी डिजास्टरस सिचुएशन कर दी है। भारत की मैं बात करूं तो पर डे तीन लाख से ज़्यादा केसेस रिकॉर्ड किए जा रहे हैं और भारत की जो सिचुएशन है वो बहुत ही सीरियस हो गई है। डेली बहुत ही डिस्टर्बिंग न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी। इसी के चलते भारत में मेडिसिन की शॉर्टेज है, ऑक्सीजन की शॉर्टेज है, एम्बुलेंस की शॉर्टेज है और जो हॉस्पिटल में बेड्स हैं उनकी भी शॉर्टेज हमको देखने को मिल रही है। 25 अप्रैल 2021 को भारत में करीब 3.5 लाख न्यू केसेस रिकॉर्ड किए गए थे, जिसमें करीब 2809 डेथ्स हमको देखने को मिल रही हैं। अगर हम पिछले दो वीक के रिकॉर्ड देखते हैं तो करीब 38 लाख न्यू केसेस हमको देखने को मिल रहे हैं और भारत के टोटल केस हम देखें तो करीब 1.73 करोड़ हमको देखने को मिलेंगे। एक बार मैं चाहता हूं कि आप वर्ल्डोमीटर पे देख लो, तो यह है वर्ल्डोमीटर, सबसे शीर्ष पे है यूएसए। यूएसए में करीब तीन करोड़ के आसपास आपको केस देखने को मिलेंगे। वहीं इंडिया में एक करोड़ तिहत्तर लाख केस आपको देखने को मिलेंगे। थर्ड में है ब्राजील, फोर्थ में है फ्रांस, फिर है रशिया, टर्की, यूके, इटली। एक समय इटली में एक बहुत ही बड़ा आउटब्रेक हुआ था जिसमें बहुत सारी जो डेथ्स हैं वो हमको देखने को मिली थी। वैसे ही एक आउटब्रेक हमको आज भारत में देखने को मिल रहा है। भारत की सिचुएशन काफी खराब होती नजर हुई आ रही है और इसी के रिस्पॉन्स में और सभी देशों ने मदद के लिए अपना हाथ बढ़ाया है। इनमें सबसे आगे है यूएई और यूएई ने लोगों को अप्रिशिएट करने के लिए, भारत के लोगों को अप्रिशिएट करने के लिए अपनी जो बिल्डिंग है बुर्ज खलीफा, जिसकी हाइट आपको वर्ल्ड में सबसे ऊंची नजर आएगी, उनको जो है लाइटन अप यहाँ पे कर दिया है। और मैं चाहता हूं कि एक बार आप उस वीडियो को जरूर देखें। जैसे जैसे भारत में कोविड नाइन्टीन के केस बढ़ रहे हैं तो सभी देशों ने यहाँ पे एक स्टेप लिया है कि हम भारत को जो है सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे, भारत को जो है लिक्विड ऑक्सीजन प्रोवाइड करेंगे। इसके अलावा जो ऑक्सीजन कंटेनर्स है जिनमें ऑक्सीजन को रखा जाता है, जो क्रायोजेनिक ऑक्सीजन टैंक्स हैं, वो यहाँ पे प्रोवाइड करे जा रहे हैं। पिछले दो हफ्ते में भारत ने काफ़ी स्ट्रगल किया है क्योंकि सडनली ऑक्सीजन की डिमांड जो है एकदम से बहुत ज़्यादा हो गई है। हमारे पास पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन है, लेकिन सिंपल यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आ रही है कोऑर्डिनेशन।
जो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच का कोऑर्डिनेशन है और जो हॉस्पिटल के बीच का कोऑर्डिनेशन है वो हमको प्रॉपर देखने को नहीं मिल रहा। इसी वजह से जो हॉस्पिटल्स हैं वो यहाँ पे काफ़ी प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। और इसके अलावा हमारे पास जो ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी है वो भी प्रॉपर नहीं है। अगर आपको पता होगा कि ऑक्सीजन को minus one eighty five degree Celsius में रखा जाता है और वही हमको ट्रक्स चाहिए होते हैं, इनमें एक स्पेशल जो है सिस्टम लगा हुआ होता है। तो इसी वजह से भारत के पास जो है ऑक्सीजन सप्लाई की कमी है, ऑक्सीजन के जो टैंकर्स हैं उनकी कमी है, ऑक्सीजन की हमारे पास कोई भी कमी नहीं है। जितनी हमारी आज डिमांड है उतनी हमारी कैपेबिलिटी है, उतना जो है हम प्रोडक्शन कर रहे हैं। इस तरीके से जो इंडियन एयरफोर्स है वो यहाँ पे ऑक्सीजन को जो है डिलीवर कर रही है from one place to another. और भारत की मदद के लिए बहुत सारे देश आगे बढ़े हैं, जैसे फ्रांस, रशिया, जर्मनी, चाइना। एक सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेप लिया है यूएसए ने, क्योंकि हमको जो है वैक्सीन बनाने में बहुत डिफिकल्टी जा रही थी, क्योंकि भारत जितनी प्रोडक्शन करना चाहता था उतनी जो है हम प्रोडक्शन नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि जो रॉ मटेरियल है, जो कोविडशील्ड वैक्सीन का रॉ मटेरियल है, उसकी हमको ज़रूरत थी और उस पर जो है अमेरिका ने बैन लगा के रखा हुआ था। लेकिन जब ऐसी सिचुएशन आई, इतना बड़ा पेंडेमिक हमको देखने को मिल रहा है भारत में, और भारत में जिस तरीके से केसेस बढ़ रहे हैं, तो अमेरिका की सरकार ने यह डिसीजन लिया है कि जो हमने बैन लगाए थे उनको हम हटाते हैं और हम ये अनाउंस कर रहे हैं कि हम जल्द से जल्द जो है, जो रैपिड डायग्नोस्टिक किट्स हैं, जो वेंटिलेटर्स हैं और जो पीपीई हैं, पर्सनल प्रोटेक्टिव जो इक्विपमेंट्स हैं, वो भारत को पहुंचाएंगे। देखो, कोविडशील्ड जो वैक्सीन है उसका प्रोडक्शन कर रही है सीरम इंस्टीट्यूट। सीरम इंस्टीट्यूट को चाहिए raw material, raw material provide करता है यूएसए। अब यूएसए जब रॉ मटेरियल आएगा तो हम जो है ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में यहाँ पे प्रोडक्शन कर पाएंगे इन वैक्सीन्स का। जो 318 ऑक्सीजन कंसंट्रेटर्स हैं वो भी यहाँ पे भारत पहुंच चुके हैं। यूके की हम बात करें तो यूके के जो प्रधानमंत्री है बोरिस जॉनसन, उन्होंने ये अनाउंस किया है कि जल्द से जल्द जो वाइटल मेडिकल इक्विपमेंट्स है वो हम 600 पीस भेजेंगे, जो भारत को कोविड नाइन्टीन से लड़ने में बहुत मदद करने वाला है। इसके अलावा जो 495 ऑक्सीजन जो कंसंट्रेटर्स हैं वो भेजे जाएंगे, 120 जो नॉन इन्वेसिव वेंटिलेटर है और 20 जो मैनुअल वेंटिलेटर्स हैं वो भेजे जाएंगे। वहीं पे सिंगापुर की हम बात करें तो भारत का एक बहुत ही अच्छा देश सिंगापुर, जो 4 क्रायोजेनिक ऑक्सीजन टैंक्स जो है भारत को प्रोवाइड करेंगे और इंडियन एयरफोर्स इसको एयरलिफ्ट करेगी। ऑस्ट्रेलिया की हम बात करें तो ऑस्ट्रेलिया ने अनाउंस किया है कि हम जल्द से जल्द जो है ऑक्सीजन भेजेंगे इंडिया को। उसके अलावा जो वेंटिलेटर्स हैं, जो पीपीई है, पर्सनल प्रोटेक्टिव किट है, जो उनका इमीडिएट सपोर्ट पैकेज है, वो यहाँ पे प्रोवाइड करे जाएंगे। और सऊदी अरेबिया प्रोवाइड करेगा 80 मैट्रिक टन लिक्विड ऑक्सीजन भारत को। तो सिर्फ आप इमेजिन करो, 80 मैट्रिक टन जो लिक्विड ऑक्सीजन है ये बहुत ही बड़ा अमाउंट होता है। और ये अडानी ग्रुप और जो ब्रिटिश की मल्टीनेशनल जो कंपनी है लिंडे, इनके कॉपरेशन में ये भेजा जा रहा है। तो सऊदी अरेबिया भी जो है काफी मदद कर रहा है भारत की। यूएई ने एक बहुत ही बड़ा स्टेप लिया है। यूएई ने जो हाई कैपेसिटी ऑक्सीजन टैंकर्स है उनको यहाँ पे एयरलिफ्ट करने की बात करी है कि गल्फ नेशन जो है हाई कैपेसिटी की जो ऑक्सीजन टैंकर्स हैं वो भारत को प्रोवाइड करेगा। वहीं रशिया की हम बात करें तो रशिया ने अनाउंस किया है कि वो जल्द से जल्द करीब 3 लाख से 4 लाख यूनिट जो है रेमडेसिविर इंजेक्शन के वो प्रोवाइड करेगा भारत को। और मैं ये कहूँगा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है। देखो, इस समय भारत को जो है जितना सपोर्ट मिल जाए देशों का उतना अच्छा है। अगर हमको थोड़ी भी चीज़ें ज़्यादा मिलती हैं तो ये हमारे लिए बहुत है, क्योंकि इस पेंडेमिक में अगर आप देखोगे तो एक एक इंजेक्शन जो है बहुत ही कीमती है और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ड्रग है। अगर आप देखोगे भारत में तो इसकी शॉर्टेज हमको देखने को मिल रही है। इनफैक्ट ये वही इंजेक्शन है जिसकी हमको ब्लैक मार्केटिंग भी देखने को मिल रही है। जो इंजेक्शन अठारह सौ रुपये का है उसकी कीमत पच्चीस से छब्बीस हज़ार रुपये देखने को मिल रही है। ब्लैक मार्केटिंग में इसको पच्चीस से छब्बीस हज़ार में जो है बेचा जा रहा है। जर्मनी काफ़ी फ्रेंडली कंट्री है और ये भारत को तेईस मोबाइल जो ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट्स है वो यहाँ पे प्रोवाइड कर रही है। देखो ये जो मोबाइल ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट्स है ना ये काफ़ी जो है एडवांस है। हर प्लांट की ये कैपेसिटी है कि वो पर मिनट 40 लीटर ऑक्सीजन प्रोड्यूस कर सकता है और करीब 2400 लीटर एक घंटे में प्रोडक्शन हमको देखने को मिलेगा। इस प्लांट का सबसे बड़ा एडवांटेज हमको ये है कि हम इसको इजीली पोर्टेबल कर सकते हैं, मतलब हम इसको इजीली एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको जो है काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा कि कितने सारे देश जो है भारत की मदद के लिए आगे आ रहे हैं और हमको इन सब देशों को thanks बोलना चाहिए। देखो इस पेंडेमिक में सभी देश जो है प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी सब देश यहाँ पे मदद कर रहे हैं, तो ये काफ़ी पॉजिटिव खबर है और इससे जो है भारत और बाकी देशों के बीच के जो रिलेशन है उनमें काफ़ी सुधार हमको देखने को मिलेगा। तो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।